नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Hemant सोरेन की सदस्यता रहेगी या जाएगी, राजभवन आज जारी करेगा नोटिफिकेशन। ऑफिस ऑफ प्रॉफिट मामले में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की सदस्यता रहेगी या जाएगी, ये शुक्रवार को पता चलेगा। राजभवन सूत्रों के हवाले से जो जानकारी मिली है उसके मुताबिक चुनाव आयोग की रिपोर्ट पर राजभवन आज नोटिफिकेशन जारी करेगा। फिलहाल गवर्नर रमेश बैस इस मसले पर कानूनविदों से राय ले रहे हैं। कानूनविदों से राय मशवरे के बाद गवर्नर आज हेमंत सोरेन पर अपने फैसले की जानकारी दे सकते हैं। बता दें कि इस मामले में चुनाव आयोग ने अपनी रिपोर्ट राज्यपाल रमेश बैस को भेज दी है। सूत्रों के मुताबिक इस रिपोर्ट के आधार पर हेमंत सोरेन की विधानसभा सदस्यता जा सकती है। रिपोर्ट के फैसले का ऐलान राजभवन को करना है, लिहाजा सबकी नजरें राज्यपाल रमेश बैस पर टिकी हुई है। राज्यपाल कल ही दिल्ली से रांची लौटे हैं और फिलहाल इस रिपोर्ट का अध्ययन कर रहे हैं। दरअसल रांची के अनगढ़ा में अठासी डिसमिल जमीन पर खदान लीज के मामले में Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पिछले कुछ माह से चर्चा में हैं। पाँच दिनों तक कमजोर रहेगा मानसून। राज्य में आने वाले पाँच दिनों के दौरान मानसून कमजोर रह सकता है। इससे राज्य में तापमान में वृद्धि होगी। राजधानी समेत पूरे राज्य में अधिकतम तापमान 30 डिग्री सेल्सियस से अधिक है। अधिकतम तापमान में पाँच डिग्री तक की वृद्धि हो सकती है। बता दें, गुरुवार को रांची का तापमान 30.4 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया, जबकि जमशेदपुर का तापमान 33.8 डिग्री सेल्सियस रहा। इससे गर्मी बढ़ सकती है। मौसम विभाग के अनुसार राज्य में अगले पाँच दिनों के दौरान हल्के बादल छाएंगे। स्थानीय स्तर पर बने सिस्टम के कारण राजधानी समेत कहीं-कहीं बारिश हो सकती है। प्रेम प्रकाश गिरफ्तार, ईडी छह दिनों के रिमांड पर लेकर करेगी पूछताछ। केंद्रीय प्रवर्तन निदेशालय ने मनी लॉन्ड्रिंग और अवैध खनन से जुड़े मामले में गिरफ्तार चर्चित कारोबारी प्रेम प्रकाश को गुरुवार दोपहर बाद रांची स्थित स्पेशल कोर्ट में पेश किया। ईडी के विशेष न्यायाधीश प्रभात कुमार शर्मा की अदालत ने प्रेम प्रकाश को चौदह दिनों के लिए रिमांड पर मांगा, लेकिन अदालत ने सिर्फ छह दिनों की रिमांड की मंजूरी दी। बता दें, ईडी के स्पेशल कोर्ट के आदेश के बाद प्रेम प्रकाश को गुरुवार को न्यायिक हिरासत में बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा भेज दिया गया। शुक्रवार को ईडी के अधिकारी उसे जेल से रांची स्थित क्षेत्रीय कार्यालय जाकर 31 अगस्त तक पूछताछ करेंगे और पूछताछ खत्म हो जाने के बाद प्रेम प्रकाश को अदालत में पेश किया जाएगा। सरकार का प्रयास, हर कर्मी खुले मन से निर्भीक होकर करे काम। सीएम मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि राज्य के पुलिसकर्मियों का उत्साह देखते बन रहा है। आज होली नहीं है, फिर भी हमारे पुलिसकर्मी भाइयों ने सड़कों पर होली जैसा माहौल बना दिया है। हमारा हमेशा से प्रयास रहा है कि राज्य का हर कर्मचारी खुले मन से निर्भीक होकर कार्य कर सके और राज्य को नई दिशा दे।
उन्होंने कहा है कि हमारे राज्य के पुलिसकर्मी जंगलों से लेकर शहर तक तैनात हैं। उन सबों का व्यक्तिगत जीवन, व्यक्तिगत भावनाएँ होती है। उन्हें भी मान सम्मान से जीने का अधिकार है। उन सभी को मान सम्मान मिले, इसके लिए हम सदैव प्रयासरत रहेंगे। मुख्यमंत्री ने उनके आवास पर पहुँचे Jharkhand पुलिस मेंस एसोसिएशन के पुलिसकर्मियों से ये बातें कही। कांग्रेस ने सभी विधायकों को बुलाया रांची। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की सदस्यता को लेकर गुरुवार को निर्वाचन आयोग का पत्र राजभवन आने के बाद सत्तारूढ़ दलों की राजनीतिक गतिविधियाँ तेज हो गई है। बदलते राजनीतिक घटनाचक्र को देखते हुए कांग्रेस विधायक दल के नेता आलमगीर आलम ने पार्टी के सभी विधायकों को रांची आने का निर्देश दिया। उन्होंने दोपहर में अपने आवास पर मंत्री विधायकों के साथ बैठक कर आगे की रणनीति बनाई। बैठक में मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव, अध्यक्ष राजेश ठाकुर, बादल पत्रलेख, अनूप सिंह, कार्यकारी अध्यक्ष बंधु तिर्की समेत पार्टी के कई पदाधिकारी मौजूद थे। भाजपा की बैठक में चुनाव आयोग के फैसले पर चर्चा। चुनाव आयोग द्वारा मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के पत्थर खदान आवंटन मामले में राज्यपाल रमेश बैस को रिपोर्ट भेजने के बाद प्रदेश भारतीय जनता पार्टी के सभी नेता गुरुवार सुबह से ही सक्रिय हो गए। देर शाम प्रदेश भाजपा कोर ग्रुप की बैठक हुई। बैठक में प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश, विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी, पूर्व प्रदेश अध्यक्ष रविंद्र राय शामिल हुए। इसमें राज्यपाल की ओर से किसी भी निर्देश के आने तक पार्टी के स्थिति पर नजर रखने का फैसला लिया। बैठक में शामिल होने के लिए विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने अपना धनबाद जाने का कार्यक्रम रद्द कर दिया। गुरुवार की सुबह बाबूलाल मरांडी ने प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश के साथ बंद कमरे में डेढ़ घंटे तक मंत्रणा की। शाम में Jharkhand मुक्ति मोर्चा नेता सुप्रियो भट्टाचार्य द्वारा बीजेपी सांसद पर आरोप लगाए जाने के बाद भी भारतीय जनता पार्टी ने कोई सीधी प्रतिक्रिया नहीं दी है। छठी जेपीएससी मामला, Jharkhand हाई कोर्ट का फैसला रद्द। सुप्रीम कोर्ट से उन साठ अधिकारियों को बड़ी राहत मिली है जिनकी नौकरी खतरे में थी। बता दें, छठी जेपीएससी की संशोधित मेरिट लिस्ट के बाद साठ अधिकारी बाहर हो गए थे, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने छठी जेपीएससी की संशोधित मेरिट लिस्ट जारी करने के Jharkhand हाईकोर्ट के आदेश को निरस्त कर दिया। जस्टिस अजय रस्तोगी और जस्टिस अभय एस ओका की पीठ ने अपने आदेश में कहा है कि प्रार्थी दो साल से नौकरी कर रहे हैं, उन्होंने प्रोबेशन की अवधि भी पूरी कर ली है। जो भी नियम बनाए गए थे वह सरकार और जेपीएससी के थे। शर्तों की व्याख्या दो प्रकार से हो सकती है। इनके लिए जेपीएससी और हाई कोर्ट ने अलग अलग व्याख्या की है। जिस पैटर्न पर पहले परीक्षा हुई है उसी पर परीक्षा होनी चाहिए।
झामुमो बना शिवालय का घंटा, जो आता बजा देता। सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने दावा किया है कि हेमंत सरकार अपना कार्यकाल पूरा करेगी। पार्टी मुख्यालय में राजमहल के सांसद विजय हांसदा और झामुमो के केंद्रीय समिति के सदस्य सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि हेमंत सोरेन का विकल्प सिर्फ हेमंत सोरेन हैं। लगातार लग रहे कयास, चौतरफा दावे की खिल्ली उड़ाते हुए झामुमो नेताओं ने तंज कसा कि झामुमो शिवालय हो गया है, जो आता है घंटा बजाकर चला जाता है। उन्हें समझना चाहिए कि झामुमो संघर्षों की उपज है। पार्टी बहुत मजबूती के साथ हेमंत सोरेन संग खड़ी है, इसे कोई डिंगा नहीं सकता। हेमंत सोरेन मुख्यमंत्री हैं और बने रहेंगे। मंत्री मिथिलेश पर भी आफत, चुनाव आयोग ने मांगी रिपोर्ट। गढ़वा के विधायक सह Jharkhand सरकार के पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर की विधानसभा सदस्यता का मामला भी भारत निर्वाचन आयोग के पास पहुंचा हुआ है। भारत निर्वाचन आयोग ने राज्य के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी से इस पर नियमानुसार कार्रवाई करने को कहा है। इसके साथ ही राज्य निर्वाचन आयोग के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने गढ़वा के जिला निर्वाचन पदाधिकारी सह उपायुक्त रमेश घोलप से मिथिलेश कुमार ठाकुर द्वारा विधानसभा चुनाव के दौरान किए गए नाम निर्देशन पत्र, उनके द्वारा शपथ पत्र के माध्यम से अपने संबंध में दी गई जानकारी को राज्य निर्वाचन आयोग को उपलब्ध कराने का निर्देश दिया था। विधायकी से अयोग्य होकर पहली बार Jharkhand में सीएम की कुर्सी गंवाएँगे हेमंत सोरेन। खनन लीज मामले में Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की विधानसभा की सदस्यता पर चुनाव आयोग के फैसले का सीलबंद लिफाफा राजभवन पहुँच चुका है। चुनाव आयोग की ओर से ऐसे मामले में पहले दिए गए फैसलों के कारण मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को विधानसभा की सदस्यता के अयोग्य ठहराए जाने की आशंका है। बता दें, भाजपा सांसद निशिकांत दुबे के ट्वीट से इस आशंका को बल मिला है। हेमंत सोरेन से जुड़े मामले में निशिकांत दुबे के ट्वीट से किए जाते रहे खुलासे अभी तक सही साबित हुए हैं। वहीं विधायक सरजू राय ने भी ट्वीट कर हेमंत सोरेन के तीन साल तक चुनाव लड़ने के आयोग घोषित होने की बात कही है। पैंतीस लाख की साइबर ठगी मामले में दिल्ली पुलिस पहुँची धनबाद। दिल्ली में हुए 35 लाख के साइबर क्राइम के तार Jharkhand के धनबाद से जुड़ा है। इस सिलसिले में दिल्ली साइबर पुलिस ने बागमारा कॉलेज में परीक्षा दे रहे युवक आदर्श कुमार को हिरासत में लिया। घटना के बारे में जानकारी देते हुए बागमारा कॉलेज के उप प्राचार्य ने बताया कि दिल्ली पुलिस की टीम बागमारा कॉलेज पहुंचकर हिस्ट्री ऑनर्स के सेमेस्टर सिक्स की परीक्षा दे रहे कतरास कॉलेज के छात्र आदर्श कुमार को हिरासत में ले लिया है।
कोडरमा में 27 अगस्त को लगेगा रोजगार मेला। अगर आप बेरोजगार हैं और रोजगार की तलाश कर रहे हैं तो आपके लिए यह अच्छी खबर है। बता दें, Jharkhand के कोडरमा जिले में 27 अगस्त को रोजगार मेला का आयोजन किया जा रहा है। इस मेले के जरिए assistant project manager, social security coordinator के पदों पर उम्मीदवारों का चयन किया जाएगा। कुल 35 रिक्त पदों को भरा जाएगा। इसमें उम्मीदवारों को अपना आधार कार्ड, योग्यता प्रमाण पत्र, फोटो आदि लेकर जाना होगा। बता दें कि इस रोजगार मेला में assistant project manager, social security coordinator के पदों पर उम्मीदवारों का चयन इंटरव्यू के आधार पर किया जाएगा। अगर आप भी इस रोजगार मेला में उपस्थित होना चाहते हैं और नौकरी प्राप्त करना चाहते हैं तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। हेमंत सोरेन ही हमारे विकल्प, कोई भी निर्णय अंतिम नहीं, जेएमएम। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के खिलाफ चल रहे ऑफिस ऑफ प्रॉफिट मामले में निर्वाचन आयोग के फैसले की खबरों के बीच Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने कहा है कि कोई भी निर्णय अंतिम नहीं होता, हम विकल्पों पर विचार करेंगे। झामुमो के मुख्य प्रवक्ता सुप्रियो भट्टाचार्य और सांसद विजय हंसदा ने गुरुवार को पार्टी के केंद्रीय कार्यालय में प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित करते हुए बातें कही। सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा कि राजनीति विकल्पों का ही नाम है, हेमंत सोरेन ही हमारा विकल्प हैं। उन्होंने कहा कि पूरी मजबूती के साथ हेमंत सोरेन की सरकार चल रही है, वर्ष 2024 तक बड़े मजे से चलेगी। हेमंत सोरेन ने किया ट्वीट, हैं तैयार हम। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने ट्वीट करके भारतीय जनता पार्टी पर हमला बोला है। हालाँकि उन्होंने भाजपा का नाम नहीं लिया है। हेमंत सोरेन ने लिखा है, संवैधानिक संस्थानों को तो खरीद लोगे, जन समर्थन कैसे खरीद पाओगे। Jharkhand के हजारों मेहनती पुलिसकर्मियों का यह स्नेह और यहाँ की जनता का समर्थन ही मेरी ताकत है। हैं तैयार हम, जय Jharkhand. दरअसल ऑफिस ऑफ प्रॉफिट मामले में Jharkhand मुक्ति मोर्चा के कार्यकारी अध्यक्ष और प्रदेश के मुखिया हेमंत सोरेन से संबंधित निर्वाचन आयोग की रिपोर्ट पर कई तरह की खबरें गुरुवार को मीडिया में चलती रही। इलेक्ट्रॉनिक चैलेंज तो यहाँ तक बता दी कि हेमंत सोरेन को ऑफिस ऑफ प्रॉफिट मामले में दोषी पाया गया और निर्वाचन आयोग ने उनकी विधानसभा की सदस्यता रद्द करने की सिफारिश की है। Jharkhand व कर्नाटक के आपराधिक विधेयकों को राष्ट्रपति ने दी मंजूरी। राष्ट्रपति ने कर्नाटक और Jharkhand के दो कानूनों को मंजूरी दे दी है, जिसके तहत आपराधिक मामलों में साक्ष्य की ऑडियो एवं वीडियो रिकॉर्डिंग की अनुमति होगी। अदालतों के लिए फरार आरोपियों के खिलाफ मुकदमा चलाने और उनकी अनुपस्थिति में उन्हें दंड देने का मार्ग प्रशस्त होगा, यह जानकारी अधिकारियों ने दी है। बता दें, आपराधिक दंड प्रक्रिया संहिता विधेयक 2020 अदालतों को फरार आरोपियों के खिलाफ मुकदमा चलाने और उनकी अनुपस्थिति में उन्हें दंड देने की अनुमति देता है। आपराधिक दंड प्रक्रिया संहिता विधेयक 2021 के तहत आरोपियों और उसके वकीलों की उपस्थिति में ऑडियो और वीडियो के माध्यम से साक्ष्य दर्ज करने की अनुमति होगी। नेतरहाट आवासीय विद्यालय प्रवेश परीक्षा में चार विद्यार्थी फर्जी। नेतरहाट आवासीय विद्यालय की नामांकन प्रवेश परीक्षा में सफल चार विद्यार्थी फर्जी मिले हैं। विद्यार्थी गलत जानकारी के आधार पर परीक्षा में शामिल हुए थे। विद्यालय ने जांच में पाया कि उन्होंने स्कूल को लेकर फर्जी जानकारी दी। सभी विद्यार्थी उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल के हैं। वहीं दो विद्यार्थी धनबाद व दो गिरिडीह के हैं। Jharkhand कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने एक साल किया पूरा। Jharkhand कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने गुरुवार को एक साल पूरा किया है। इस मौके पर रांची के कांग्रेस मुख्यालय में कांग्रेस के नेता और कार्यकर्ताओं की ओर से अभिनंदन किया गया। इस मौके पर राजेश ठाकुर ने कहा कि मेरे जैसे साधारण कार्यकर्ता को पार्टी नेतृत्व ने प्रदेश अध्यक्ष का दायित्व सौंपा और काम करने के लिए अवसर दिया। यह मेरे लिए सौभाग्य की बात है। पार्टी के सभी नेता और कार्यकर्ताओं के सहयोग से एक साल सफलतापूर्वक पूरा हुआ। उन्होंने कहा कि यह एक वर्ष संघर्ष एवं उपलब्धियों से भरा रहा। एक साधारण कार्यकर्ता का एनएसयूआई युवा कांग्रेस में काम करते हुए प्रदेश अध्यक्ष बनाए जाने से पार्टी कार्यकर्ताओं के बीच एक अच्छा संदेश गया। जमशेदपुर की शिप्रा मिश्रा को मिलेगा राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार। पूर्वी सिंहभूम जिले के जमशेदपुर स्थित Tata workers union plus two high school Kadma की विज्ञान शिक्षिका शिप्रा मिश्रा का चयन राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार के लिए किया गया है। Jharkhand से एकमात्र शिप्रा के नाम पर ही भारत सरकार के शिक्षा मंत्रालय ने अंतिम मुहर लगाई। हालांकि राज्य से कुल तीन शिक्षकों के नाम इस पुरस्कार के लिए भेजे गए थे। बता दें, भारत सरकार के शिक्षा मंत्रालय ने गुरुवार को राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार के चयनित देश के विभिन्न राज्यों के शिक्षकों के नाम की अंतिम सूची जारी की है। संताली उपन्यास के लिए सालगे हंसदा को मिलेगा पुरस्कार। बारीगोड़ा निवासी सालगे हंसदा को साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार 2022 के लिए चुना गया है। साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार के लिए इस वर्ष Jharkhand से दो युवा लेखकों का चयन हुआ है। बता दें, साहित्य अकादमी के सचिव डॉक्टर के श्रीनिवासन के अनुसार देश के तेईस लेखकों को इस पुरस्कार के लिए चुना गया है। संताली उपन्यास जानाम दिसोम उजाड़ो काना जन्मभूमि वीरान हो रही है के लिए सालगे हंसदा को पुरस्कार मिलेगा। पुरस्कार के रूप में एक ताम्रपत्र और पचास हजार रुपये तक विशेष समारोह में दिए जाएंगे।
रिम्स में भर्ती हृदय रोगी की छह माह से सर्जरी नहीं। रिम्स के सीटीवीएस विभाग में भर्ती हृदय रोगी अब्दुल्ला छह माह से सर्जरी के इंतजार में हैं। उन्हें किसी हायर सेंटर के लिए रेफर भी नहीं किया जा रहा है। यह स्थिति तब है जब मरीज का हार्ट मात्र 25 से 30 फीसदी ही काम कर रहा है। बता दें, अब अब्दुल्ला पूछ रहे हैं कि ऐसी हालात में अगर उनकी जान चली जाती है तो इसका जिम्मेवार कौन होगा। जब शिकायत के बाद रिम्स प्रशासन ने ऑपरेशन की जिम्मेदारी cardiac surgeon doctor Rakesh Chaudhary को दी तो मरीज ने उनसे ऑपरेशन करने से मना कर दिया। इसके बाद अब प्रबंधन ने दोबारा विभागाध्यक्ष डॉक्टर विनीत महाजन को इलाज की जिम्मेदारी दी है। धन्यवाद।